आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि छोटे बच्चे को कैसे बेहद आसानी से हम इंग्लिश बोलना सिखा सकते हैं। इसके लिए मैं आपको आज कई सारे टिप्स बताऊंगी जो मैं अपने बच्चे पर भी ट्राई करती हूँ। नंबर वन, सिंपल लैंग्वेज। किसी भी इंग्लिश वर्ड के भी एक टफ मीनिंग होते हैं और एक सिंपल मीनिंग। जैसे रसगुल्ला को हम इंग्लिश में सिरप फिल्ड रोल भी कहते हैं, वही रसगुल्ला को हम इंग्लिश में रसगुल्ला भी कहते हैं। तो अगर हम बच्चे को इजी वाला मीनिंग इंग्लिश में बताएंगे कि तुम रसगुल्ले को रसगुल्ला कहना, सिरप फिल्ड रोल नहीं बताएंगे, तो स्टार्टिंग में वो बहुत ही आसानी रहेगा उसे कैच करने के लिए। उसे रसगुल्ले से कोई भी वर्ड बनाना होगा तो वो बहुत आसानी से बना लेगा और उसे हमेशा के लिए ये याद भी रहेगा। बाबू, तुम्हें जब रसगुल्ला खाना होगा तो तुम इंग्लिश में क्या बोलोगे?
हाँ? रसगुल्ले को I want eat rasgulla.
हम्म, I want to eat rasgulla.
I want to eat rasgulla.
Tips number two, हमें बहुत छोटे छोटे लाइन यूज करने चाहिए, जैसे दो वर्ड के, तीन वर्ड के। जब बच्चा बिल्कुल स्टार्टिंग फेज में हो तो हमें बहुत छोटे लाइन यूज करने चाहिए।
जैसे कि होगा B A T bat,
जैसे, जैसे नहा लो, क्या बोलेंगे बाबू?
टेक बाथ,
नाश्ता कर लो
टेक ब्रेकफास्ट,
और जल्दी करो,
hurry up,
hurry up.
Hurry up.
दो वर्ड के सेंटेंस हम जब बच्चे के साथ बात करेंगे स्टार्टिंग में तो वो बहुत जल्दी कैच कर लेगा और उसे काफ़ी टाइम तक याद भी रहेगा। थर्ड टिप्स है कि वर्ड मीनिंग। डेली कम से कम बच्चे को तीन या चार वर्ड मीनिंग हमें ज़रूर देना चाहिए याद करने के लिए।
हेलो, ये देखिए।
बच्चों का वर्ड पावर जितना ज़्यादा स्ट्रांग होता है, खासकर हम डेली यूज के वर्ड उसे दे सकते हैं। यहाँ तक कि उसके क्लास में जो पढ़ाई होते हैं, उनके बुक में जो स्टोरी होते हैं इंग्लिश के, उसके भी वर्ड कलेक्ट करके हम डेली उसे तीन चार वर्ड दे सकते हैं। इससे उसकी वोकेब स्ट्रांग होगी। जैसे बाबू, खेलना को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
हम्म? प्ले,
सोना को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
स्लीप। और प्ले का स्पेलिंग है P L A Y, play.
Very good. और दौड़ना को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
Runs, run.
Very good. Word meaning, word power बच्चे का बढ़ाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चे को जितना वर्ड मीनिंग स्ट्रांग रहेगा वो उतनी ही इजी चल, वो उतने ही इजी तरीके से इंग्लिश को कैच कर पाएगा, इंग्लिश बोल पाएगा। टिप्स नंबर फोर, इंग्लिश सिखाने को हमें बर्डन की तरह नहीं लेना चाहिए कि ये कोई भार है, ये बहुत ही मुश्किल टास्क है, ये बहुत ही हार्ड पढ़ाई है। जब हम इसे बच्चे के साथ इंजॉय करके उसे सिखाएंगे और उसे भी इंजॉय करना सिखाएंगे कि जैसे बाकी चीज़ें होती है, खेलना, घूमना, उसी तरह इंग्लिश सीखना को भी वो ले। वो खेलते खेलते, सोते सोते, चलते चलते, बात करते हुए, मस्ती करते हुए जब इंग्लिश सेंटेंस को यूज करने लगेगा तो उसे इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील होने लगेगा। जैसे अभी ये खेल रहा है। तुम क्या कर रहे हो? What are you doing?
ये देखो I am playing.
I am playing.
I am playing.
मैं खेल रहा हूँ।
मैं खेल रहा हूँ।
Number 5, practice makes man perfect.
Wow,
ये एक दिन का चीज़ नहीं होता है कि एक दिन में ही पूरी तरीके से इंग्लिश सीख जाए। इसके लिए हमें कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करना होगा और बच्चे को प्रैक्टिस करवाना होगा। हमें ध्यान रखना चाहिए कि हर दिन लगातार कम से कम 2-3 घंटे भी हम बच्चे के साथ इंग्लिश में ही कम्युनिकेट करें। सबके अपने लोकल लैंग्वेज होते हैं, वो चाहते हैं कि उनके बच्चे उनके लोकल लैंग्वेज को भी सीखें, जैसे मराठी, हिंदी आदि। इसके अलावा अगर हम 2-3 घंटे भी पर डे बच्चे को, बच्चे के साथ इंग्लिश में कम्युनिकेट करें तो वो अपने लोकल लैंग्वेज के साथ इंग्लिश को भी काफ़ी आसानी से कैच कर लेगा और वो भी उसके एक रूटीन लाइफ में शामिल हो जाएगा।
लग रहा
टिप्स, टिप्स नंबर 6, बच्चे के इंग्लिश बुक में स्टोरी और पोएम रहते हैं। जब हम इंग्लिश पोएम और स्टोरी को वन बाय वन लाइन उन्हें बोलेंगे ज़ोर ज़ोर से पढ़ने के लिए और उसका हिंदी मीनिंग बताने के लिए, एक एक लाइन का मीनिंग बताने के लिए, तो बच्चे इंग्लिश को बहुत ही बेहतर तरीके से समझने लगेंगे और वो उनके स्पोकन में भी काफ़ी यूजफुल होगा।
इसकी ये है, ये देखिए। He is
जैसे बाबू यहाँ क्या लिखा हुआ है first line a rainy day poem में?
A Amol is coming back from school. He is walking fast.
Stop stop. Amol is coming back from school, इसका हिंदी मतलब बताओ।
मतलब एक बच्चा था, उसका नाम अमोल था, और वो ना ऐसे अपने स्कूल से वापस अपने घर जा रहा था।
हम्म, वेरी गुड। अमोल अपने स्कूल से घर वापस आ रहा था। ही इज वॉकिंग फास्ट, वो बहुत वेरी गुड।
वो तेज दौड़ रहा था।
और मतलब बताते समय जब हम एक्शन करेंगे वो बहुत तेज़ी से चल रहा था, ही इज वॉकिंग फास्ट, तो जब भी बच्चे तेज़ी से चल रहे होंगे तो उनके मेमोरी में आएगा कि इसे फास्ट कहते हैं, तेज़ी से दौड़ने को वॉकिंग फास्ट कहते हैं।
टिप्स नंबर सेवन, हमें बच्चे के राइटिंग पर भी ध्यान देना होगा english spoken के लिए। इंग्लिश बोलने के लिए राइटिंग भी बहुत ही ज़रूरी है। जब बच्चे कॉपी में लिखेंगे एक दो लाइन को भी तो वो बहुत अच्छे से उनका वर्ड मीनिंग उन्हें याद रहेगा। स्ट्रक्चर किस तरीके से करते हैं किसी सेंटेंस को, उसमें वो कंफ्यूज नहीं करेंगे। हम डेली एक दो लाइन भी बच्चे को लिखने के लिए कह सकते हैं, जैसे कि तुम लिखो कि अभी मैं खेल रहा हूँ, इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे।
I am playing.
बच्चे जब कॉपी में लिखेंगे जो सेंटेंस हम उसे बोले, जैसे मैं खेल रहा हूँ, I am playing, तो वर्ड को लेकर उन्हें कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, सेंटेंस के स्ट्रक्चर को लेकर उसे कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। हम बता सकते हैं आई को सब्जेक्ट होता है, एम वर्ब। उम्मीद है आपको मेरे ये वीडियो यूजफुल लगे होंगे। आपके इस पर क्या विचार है, आप कितने सहमत हैं मेरे बताए गए इन टिप्स से, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
और
इंग्लिश प्रैक्टिस वीडियो के लिए आप Vedansh easy English YouTube channel भी देख सकते हैं, वहाँ पर हम अक्सर प्रैक्टिस वीडियो डालते हैं इंग्लिश कम्युनिकेशन के।